नमस्कार दोस्तों, ऐतिहासिक घटना को हमेशा याद रखा जाता है क्योंकि उससे हमें सबक मिलती है और ये आगे काम करता है। तो दोस्तों, आज उस काली घटना को हम याद करते हैं जब हमें खूंखार आतंकवादियों को छोड़ना पड़ा था। तो दोस्तों, ये उन्नीस सौ नवासी की बात है, दिसंबर महीना की, जब विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार 2 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को बनी थी और उसके ठीक छः दिन बाद जो उस समय वर्तमान में जो उस समय गृह मंत्री थे मुफ्ती मोहम्मद सईद, जो पहले मुख्यमंत्री रह चुके हैं जम्मू और कश्मीर के, उस समय वे गृह मंत्री थे और उनकी सबसे छोटी बेटी जो डॉक्टर थी रूबिया सईद जी, तो उनका आतंकवादियों ने अपहरण कर लिया था कश्मीर में और उसके बाद उन लोगों का डिमांड था कि ये पांच आतंकवादियों को छोड़ा जाए तभी रूबिया सईद को छोड़ा जाएगा। तो दोस्तों, बहुत बातचीत हुआ आतंकवादियों के थ्रू, किसी तरह भाई बीपी सिंह सरकार ने उस समय बहुत बातचीत किया, लेकिन उन्होंने उन लोगों ने रूबिया सईद को नहीं छोड़ा। उनकी एक ही मांग थी कि पांच आतंकवादियों को छोड़ा जाए और अंततः बीपी सिंह सरकार को परिस्थितियों को देखते हुए मुफ्ती महेश मुफ्ती मोहम्मद सईद जो गृह मंत्री जी थे, उन लोगों ने बहुत प्रयास किया, लेकिन अंत में उन्हें हार माननी पड़ी और रूबिया सईद की जान बचाने के लिए पांच खूंखार आतंकवादियों को छोड़ना पड़ा था और जो आ, बाद में हमें बहुत ही घातक सिद्ध हुआ। और तेरह दिसंबर, मतलब कि आठ तारीख को उनका अपहरण हुआ था और तेरह दिसंबर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को रूबिया सईद को छुड़ाने के लिए पांच खूंखार आतंकवादियों को भारत सरकार ने रिहा कर दिया, वे उनको छोड़ दिया गया। यही घटना जो थी उसके बाद कश्मीर में आतंकवादियों का चरम बढ़ गया था, उनकी आतंकवादी घटना बढ़ गई थी, अपहरण बढ़ गई थी। तो ये काली घटना हमें याद दिलाती है कि इससे हमें बच कर रहना चाहिए। भारत सरकार ने उसके बाद बहुत ही तत्परता से काम लिया और इस घटना को आज हम भूल गए, लेकिन सरकार जो आज है वर्तमान में, उन लोगों ने इस सब से सीख लेकर ऐसी परिस्थितियाँ बनाई कि कश्मीर से आतंकवाद खत्म हुआ। लेकिन हमें वैसी उस घटना को याद रखना चाहिए कि हमें ऐसी परिस्थिति ना आए कि हमें ऐसी खूंखार आतंकवादियों को छोड़ना पड़े। तो दोस्तों, ऐतिहासिक घटना को हमेशा याद रखना चाहिए। तो दोस्तों, बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
तो दोस्तों, अंत में एक बार मैं पुनः आग्रह करता हूं आप सभी लोगों से ऐसे ही रोचक और ऐतिहासिक वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों, ये बहुत ही ज़रूरी घटना होती है इतिहास को समझना, और मेरे जो भी वीडियो होते हैं वो रोचक होते हैं या सामाजिक होते हैं या जो भी है वो अलग अलग कंटेंट के होते हैं, लेकिन ज़रूरी ज़रूर होते हैं। तो दोस्तों, ऐसे वीडियो देखने के लिए, ऐसे ब्लॉग देखने के लिए हमें फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय वीर सिपाही।